हलो फ्रेंड्स वेल्कम टु द्रापदी स्कीजन चलिए आज को स्मार्ट कुकिंग करते हैं आज आप लोगे तर्शेर करने वाली हो स्पेशल टेकवा रेसिपी टेकवा जो होते हैं स्पेशली छटपुजा में बनाया जाती हैं इंडिया में लेकिन आप ऐसा सेम कुकीज भ या हुआ नायल तेर टेबल स्पून वन टेबल स्पून एंड वन टीस्पून तो दो टेर टेबल स्पून कुछ किश्मिश और काजू फाइनली चॉप्ट और बड़े इलाची के दाने इनी या शुगर दो टेबल स्पून या वन एट कप घी देसी घी मैं डाल रही हूं वन टीस्पून घी का रेश्वी मैंने एंस्क्रीन पे दे दिया अब देख लेना अब सारे चीज को मैं मिक्स कर लूँगे और एक चुटकी नमक भी मिला लेना आप में गुनगुना गरम पानी से यह ड्रोप पिपेर करूंगी लेकिन बहुत कम पानी लूँगी डो बनान तो तीन टेबल स्पून में करीब हमारा अच्छा डो बन गया है आप देखिए हमें बहुत अच्छे से डो बना लिया और काफी टाइट डो बना है लेकिन साथी साथ सौफ्ट भी है डो अब देख सकतो डो हमारी सौफ्ट है लेकिन काफी टाइट है तो अभी मैं डो को ढ रखके रखूंगे 20 मिनिट के लिए 20 मिनिट बात हम देखते हैं अभी हमारा डो काफी अच्छे से रेडी हो गया है और चीनी का मैं एक बता देती हूं अगर चीनी आप ग्रैनियुल ले रहे हो तो टेबल स्पून लेना अगर आप पाउडर शुगर ले रहे हैं तो इक्वल one fourth cup लेना अब मैं उस दो से चोटे चोटे cookies बोलो या ठेक्वा बोलो वो बना लिया कुछ भी आप मन पसंद शेब दो मुझे ऐसा शेफ देना पसंद है तो मैंने एक फोक्स से ऐसा शेब दिये दिया आप कुछ ऐसा शेब देना पसंद है वैसा देतो अगर आपको मेरी व दिपभाई करेंगे ट्रेंट्सॵा आत चाहू तो बेग भी कर सकते हो जैसी आप की मर्जी हम स्रेख करके दिखाते हैं तो हम प्योड अधे Сам हूथ देशीं में इसको डीप प्राइक कर रहे है ऑपते को घीप ब्रॉशब कर सकते हो आपन 15-20 मिनिट के लिए लो हीट में तो हभी हम दोनों साइट को फ्राइ कर रहें और बहुत धीमी आज में फ्राइ करनी है एकदम लो फ्रेम में तब अच्य फ्राइ होगी अधर्वाइस हाइ फ्राइ करेंगे तो उपर से लाल हो जाएगे लेकिन अंदर से कच्छा रहेगा तो है धीरे धीरे फ्राई होने में और रेडी है मारा याम्मी टेस्टी ठेकवा या सेमोलीडा कुकीज